Hello guys, welcome to our YouTube channel padhega tabhi to badhega India में, जिसमें आज हम ईएस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये टोटल थर्टी क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकते हैं। तो watch the video till end. शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन से। ठगी अथवा अनुचित व्यापारिक व्यवहार होने पर हमें शिकायत करनी चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन ए उपभोक्ता संरक्षण मंच को, ऑप्शन बी जिला मुख्यालय को, ऑप्शन सी तहसील को, ऑप्शन डी ग्राम पंचायत को। So the correct answer is option A उपभोक्ता संरक्षण मंच को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी अठारह, ऑप्शन सी बीस, ऑप्शन डी बाईस। So the correct answer is option A बारह सदस्य। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्य मनोनीत होते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, जिला उद्योग केंद्र किस योजना के तहत शहरी एवं ग्रामीण युवकों को रोजगार मुहैया कराता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री रोजगार योजना, ऑप्शन सी जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, ऑप्शन डी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। तो the correct answer is option B प्रधानमंत्री रोजगार योजना के तहत शहरी एवं ग्रामीण युवकों को रोजगार मुहैया कराया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, संसार में अधिकतम ट्यूबवेल किस देश में है? Option A America, option B Australia, option C चीन, option D Bharat. So the correct answer is option D Bharat. संसार में अधिकतम ट्यूबवेल भारत में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, घनघोर का त्यौहार मनाया जाता है? ऑप्शन ए चैत्र शुक्ल तीज को, ऑप्शन बी श्रावण शुक्ल तीज को, ऑप्शन सी भाद्रपद कृष्ण पक्ष अष्टमी को, ऑप्शन डी चैत्र शुक्ल नवमी को। The correct answer is option A Chaitra Shukla Teej को। आपके एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दिया जाए, ये त्यौहार मारवाड़ी लोग अधिकतर मनाते हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स की तरफ। डेंगू रोग का वाहक है? ऑप्शन ए एडिज मच्छर, ऑप्शन बी क्लूलेक्स मच्छर, ऑप्शन सी घरेलू मक्खी, ऑप्शन डी एनोफिलिस मच्छर। So the correct answer is Aedes मच्छर, यानी ऑप्शन ए।
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन की तरफ। मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला है। ऑप्शन ए आमाशय, ऑप्शन बी यकृत, ऑप्शन सी आंत्र, ऑप्शन डी वृक्क। So the correct answer is option B यकृत। देखते हैं question number sixty eight, pulse polio कार्यक्रम का उद्देश्य है। ऑप्शन ए पोलियो का उपचार, ऑप्शन बी पोलियो से उत्पन्न लकवा को रोकना, ऑप्शन सी पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो the correct answer is option C polio का संपूर्ण उन्मूलन करना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, कश्मीरी चोंगा कहलाता है। ऑप्शन ए फिरन, ऑप्शन बी अंगरखी, ऑप्शन सी बुख्तारी, ऑप्शन डी अचकन। So the correct answer is option A फिरन। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की तरफ। कुत्ता मछली का आवास है। ऑप्शन ए नदी, ऑप्शन बी तालाब, ऑप्शन सी झील, ऑप्शन डी समुद्र। So the correct answer is option D समुद्र। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की तरफ। निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम है? ऑप्शन ए हवा, ऑप्शन बी जलधारा, ऑप्शन सी ध्वनि, option D Prakash. So the correct answer is option D Prakash. देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, सौर सेल द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है? ऑप्शन ए रासायनिक ऊर्जा, ऑप्शन बी नाभिकीय ऊर्जा, ऑप्शन सी प्रकाश ऊर्जा, ऑप्शन डी चुंबकीय ऊर्जा। So the correct answer is C प्रकाश ऊर्जा। सौर सेल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा ऊर्जा में बदला जा सकता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, हवा में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है। Option A oxygen, option B carbon dioxide, option C hydrogen, option D nitrogen. यानी इस क्वेश्चन में बताना है कि हवा में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है। तो the correct answer is option D nitrogen.
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 74 की तरफ। ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत है ऑप्शन ए कोयला, option B petroleum, option C पौधे, option D uranium. So the correct answer is option C पौधे। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 75 की तरफ। ओजोन परत मिलती है ऑप्शन ए थर्मोस्फीयर में, ऑप्शन बी स्ट्रेटोस्फीयर में, ऑप्शन सी ट्रोपोस्फीयर में, ऑप्शन डी मेसोस्फीयर में। तो the correct answer is stratosphere में। Option B is the correct answer. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 76 की तरफ। एकल परिवार से तात्पर्य है ऑप्शन ए वर्ष 1950 के बाद बना परिवार, ऑप्शन बी परिवार जिसमें माता पिता एवं उनके बच्चे, ऑप्शन सी संपूर्ण परिवार जिसमें बच्चे, उनके माता पिता एवं दादा दादी, ऑप्शन डी केवल पति पत्नी। सो इसमें आपको बताना है कि एकल परिवार से क्या तात्पर्य है। सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी परिवार जिसमें माता पिता एवं उनके बच्चे। Option B is the correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 77, तंबाकू की आदत किससे होती, किससे होती है? इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि तंबाकू की आदत किससे होती है। चार ऑप्शंस दे रखे हैं। Option A cocaine, option B caffeine, option C nicotine, option D histamine. तो the correct answer is nicotine, यानी ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 78, भारत में लड़के व लड़कियों की विवाह योग्य न्यूनतम आयु क्या है? ऑप्शन ए 21 वर्ष व 18 वर्ष, ऑप्शन बी 18 वर्ष व 21 वर्ष, ऑप्शन सी 18 वर्ष व 18 वर्ष, ऑप्शन डी 18 वर्ष व 16 वर्ष। तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि भारत में लड़के लड़कियों की विवाह योग्य न्यूनतम आयु कितनी है। तो the correct answer is option A, लड़के की आयु 21 वर्ष होनी चाहिए विवाह के लिए और लड़की की आयु न्यूनतम 18 वर्ष तय की गई है।
तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 79, राजस्थान के लोगों का मुख्य व्यवसाय है। चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन ए खनन, option B bakery, option C मुर्गी पालन, ऑप्शन डी कृषि। सो आपको बताना है कि राजस्थान के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है। So the correct answer is कृषि। आपकी एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दिया जाए कि राजस्थान में ज़्यादातर लोग खेती करते हैं, जिसमें दो तरह की फसलें अधिक उगाई जाती हैं। पहली फसल फसल है खरीफ की और दूसरी फसल है रबी की। खरीफ की फसल में बाजरा, मूंग आदि खेत इसकी खेती की जाती है एंड रबी की फसल में चना, सरसों, जौ आदि की खेती की जाती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 80, राजस्थान में निम्न में से किस स्थान पर शक्कर बनाने का कारखाना नहीं है? Option A Keshav Rai Patan, option B Nimbaha Nimbahera, option C Udaipur, option D Bhopal Sagar. So the correct answer is Nimbahera, जहाँ पर शक्कर बनाने का कारखाना नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 81, राजस्थान में झीलों की नगरी है। चार ऑप्शन दे रखे हैं। Option number 1 Jaipur, option number B Jodhpur, option number C Udaipur, option number D Ajmer. तो the correct answer is Udaipur. Udaipur में झीलों की नगरी है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 82 की तरफ। विजय स्तंभ किसने बनवाया? ऑप्शन ए महाराणा कुंभ ने, ऑप्शन बी महाराणा सांगा ने, ऑप्शन सी महाराणा प्रताप ने, या ऑप्शन डी महाराजा जय सिंह ने। So the correct answer is Maharana Kumbha ने। तो विजय स्तंभ किसने बनवाया? महाराजा महाराणा कुंभा ने। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 83, question number 83, निम्न अंकित यातायात संकेत का अर्थ है।
ऑप्शन ए मुख्य सड़क, ऑप्शन बी पैदल पार पथ, option C railway crossing, option D संकरी पुलिया। तो आपको ये संकेत देख करके बताना है कि ये किस निम्न अंकित यातायात का संकेत का अर्थ क्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी संकरी पुलिया। आप संकरी पुलिया को इंग्लिश में ऐसे समझ सकते हैं, नैरो ब्रिज, जहाँ पर कम जगह होती है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 84, ATM. ATM का पूरा रूप क्या है? एटीएम का पूरा रूप है, चार ऑप्शंस दे रखे हैं। Option A automated teller machine, option B all time money, option C automated transfer machine, option D audit trailer machine. So the correct answer is option A automated trailer machine. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 85, कंप्यूटर के माध्यम से भेजे जाने वाले संदेश को कहते हैं। Option A SMS, option B fax, option C email, option D telegram. So the correct answer is option C email. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 86, सीएनजी का पूरा रूप है। Option A common national gas, option B compressed natural gas, option C common natural gas, option D certified natural gas. तो आपको इसमें सीएनजी की फुल फॉर्म बतानी है। So the correct answer is option B compressed natural gas. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 87, वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। चार ऑप्शंस दे रखे हैं। ऑप्शन ए 1 अक्टूबर से लेके 7 अक्टूबर तक, ऑप्शन बी 15 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक, ऑप्शन सी 1 जून से 7 जून तक, ऑप्शन डी 15 जून से 21 जून तक। यानी आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि वन्य जीव किस सप्ताह में मनाया जाता है। तो correct answer is option A वन्य जीव सप्ताह 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक मनाया जाता है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 88 की तरफ। राज्यसभा, राजस्थान राज्य के राज्य वृक्ष, राज्य पक्षी तथा राज्य जंतु क्रमशः हैं। ऑप्शन ए खेजड़ी, गोडावण, चिंकारा। ऑप्शन बी खेजड़ी, मोर, बाघ, ऑप्शन सी बबूल, गोंडावड़, शेर, ऑप्शन डी आम, मोर, बाघ। The correct answer is Khejdi, Gondawar, Chinkara. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 89 की तरफ। पदार्थ किस अवस्था में अणुओं के माध्यम मध्य की दूरी न्यूनतम होती है? यानी पदार्थ की ऐसी कौन सी अवस्था है जिसमें अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है? सो क्वेश्चन ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए ठोस, ऑप्शन बी द्रव्य, option C gas, option D plasma. तो इसमें से करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए ठोस। जब पदार्थ ठोस अवस्था में होता है तो अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है। अब लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90 कि कौन से, कौन सा राज्य टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है? Option A Rajasthan, option B Paschim Bengal, option C Gujarat, option D Madhya Pradesh. So इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये आपका, ये क्वेश्चन आपका एज अ होमवर्क है, तो कमेंट करके बताइएगा इसका सही आंसर। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो so don't forget to like our video, comment and don't forget to subscribe our channel.